ऐसा गुर्वड पागी पाया पूले मारग जिन हैं बताया गुर्वड पागी पाया ऐसा गुर्वड पागी पाया गुर्वड पागी पाया गुर्वड पागी पाया ऐसा गुर्वड पागी पाया गुर्वड पागी पाया ऐसा गुर्वड पागी पाया दसाँ पाश्यां दी आत्मक जागदी जोत ज्यान सुरूप सब्दावतार परगट गुरां की देह परतक सत्गुरू श्री गुरू ग्रंथ साहिब जी महराज जी दी पावन पवित्तर हजूरी विखे तान तान सत्गुरू श्री गुरू नानक देव सहब जी महराज तान तान सत्गुरू श्री गुरू गोबिंद सिंग सहब जी महराज जी ने जेस अस्थान ते पवित्तर चर्ण पाए ओस अस्थान ते हाजरियां परदे हुए सत्गुरु श्रीगुरु ग्रंच सहब जी महराजी दी पावन पवित्तर हजूरी विखे गुरु की गोद दा अनांद मान दे हुए सत्गुरु महराजी दे निवाजे हुए सत्गुरु दे बहुत ही प्यारे महापुरुख संत बाबा राम सिंग जी गुरुद्वारा नानक सर सिंग्डा जिन्नाते सत्गुरु दी महान बख्षिश है जित्थे कीर्तन दी बख्षिश है ओथे गुरुमत विद्या गुरुवानी दा ग्यान पूर वी सारे तर्मा दा ग्यान उत्थे नाम ब्यास्दी वी बहुत वड़ी बक्षिस है क्योंके जेडे महापुर्ख प्रभूदा नाम जपदे जपदे उदा रूप ही हो जान्दे हन उन्ना वास्ते सद्गुरूदा बचन है हरका सेवक हर ही जेहा पेदना जान हो मानुख देहा बोट समा पहले दी गल है क्रीबन पचासी च्छासी दा समा वड़े महापुर्ख तांतन बाबा सादू सिंग जी उन्ना महापुर्खां दे नाल संत बाबा राम सिंग जी तखत स्री हरमंदर जी पटना सहे उत्थे जित्थे हाजरिया परिया कीर्तन दिया नाम बाणी दे परचार दिया उत्थेक सद्गुरू दी ऐसी बक्षिश होई महापुर्खां दे माने अंदर फुर्णा होया कि जित्निया संता अमरत चकन मास दे त्यार हुन्या हन उन्नानू तखत ते पंज प्यारयां दे रूप दे वेच अमरत चकन दी सेवा ये सानू प्रापत होई दास दे नाल विचार होई पामे ऐसा होंदा नहीं किसे भी तखत सहबान ते ओस तखत दे पंज प्यारे ही अमरत चकन दी सेवा नबाउं दे हन पर ओ कलकी तर पाशा दी ऐसी कला वरती कि महापुर्खा ने ओ सेवा पंज प्यारे ही ते मुखी दे रूप दे विच नबाई ते सैकडे प्राणियानों तखत सहब ते अमरत चकाया सद्गुरु जीदा जो प्रकास स्थान है उपर ली मंजलते अमरत दा बाटा ओदों त्यार हुए उस तो बाद ऐसा कदी भी नहीं हुए कि किसे भी महापुर्ख ने किसे भी जथे बंदी ने तखत दे उपर अमरत चकाया होए जो उस तो पहले भी ऐसी गाल नहीं हुई यू लागदा सी भी कलगी तर पाशादी इना ते बहुत वड़ी बख्शिश है जो सद्गुरु ने आप इना नो पेरना दे के ए सेवा सौंपी है फते बलौन तो पहला एक गाल होर याद आई पुरातन इतिहास पड़ दिया हुए तकत स्री केशगर सहे अनंदपुर सहे उत्थों दी विचार तो उस समय उत्थे एक बहुत बंदगी वाले महापुर्ख हुए उन्ना दा नाम संत पूर्ण सिंग सी बहुत बंदगी वाले संत सो ऐसा होया प्राणे समय दी गाल क्योंके प्रातन मर्यादा है विजिनानों पांज बाणियां जबाननी याद होन अते बाकी रहतां बैतां विच परपक होन ओ ही पांज प्यारयां दी सेवा विच सामल पामे वो तखदे पुजारी रह चुके संद बोध बन्दगी वाले संद पर वो प्रबंदद ओधों प्रबंदक मेटी दे कोल चला गया सी थो प्रबंदका ने कहा जएकर आप आज पांज प्यारयां दी सेवा न बाऊ ते पांज प्यारयां दे विच वी आप मुखी हो करके सेवा न बाऊ बहुत एसानों बड़ी खुशी होएगी। इस सुनके वो कहन लगे भी ये ता बहुत मेरे वास्ते मान दी गाल है, प्रसंता दी गाल है, ता सुभावक ही किसे ने प्रशन कर दीता, भी आपने ता बहुत जादा खुशी दा प्रगटावा कीता। ओ कहन लगे विमेनू इस गालदा अनपव हो रहा है कि दसमेश पिताजी दे नाल जो अपेदता है, ओ क्रोडा जनमा दी, बंदगी, तपस्या, साधना तो बाद प्रापत हों दी है। बहुत बड़ियां, कुरुबानियां, पंथक सेवावां, उस तो बाद किते सद्गरूदे नाल अपेदता मिल दी है। पर ये एक ऐसी सेवा है, जिड़ा कोई बंदगी वाला महापुर्ख है, कोई नाम रसिया है, जिसते सद्गरूदी महर है। ऐसा कोई गुर्सिक, जिड़ों पंज प्यारयां देवेच, मुखी रूप होके, पाई दया सिंग दी था ते सेवा न बंदा है। ओदों फिर दसमेश पिता दी, ओदे नाल, उतना समाओ पूरी अपेता एक मिकता हो जान दी है। इतनी वड़ी ओदों बंदगी है, कहिंदी वड़ी वड़ी तसी मेनों बंदगी देन लगे हो, मेरी ता खुशी दा कोई टिकाना ही नहीं है। तो सद्गुरू दसमेश पिता ने बहुत वड़ी इना महापुर्खां ते बख्शिश कीती सी, सो महापुर्खां ते माने अंदर ओदों मी फुरना सी, कि आज कई थामा ते लोग संपट अखंड पाढ़ दी विरोता कर दे हन। सो जे तखत सहब ते संपट अखंड पाढ़ होवे, ता लोका दी जो परंप लेखे दी गाल है ओ मिट जावे। इना महापुर्खां दा फुरना ओ जो दो समा आया, तखत सहब दी उपर ली मंजिल ते संपट अखंड पाढ़ दी सेवा भी हो गई। सो इस तरह सत्गुरु जी दा बचन है, जो जो चितव है संत जान सो लेता मान। प्रभू दे प्यारे जो जो भी सोच दे हन, ओ प्रमातमा ओना दी गाल मान लेंदा है। सो बड़ी खुशी होई दासन। जो महापुरुखा ने करनाल विखे समागम देवेच दस्या, ब्यसी होन, दो हजार सतारां तक जितने मी समागम होनगे, वड़े समागम, उदसमेश पिताजी दे प्रकास उत्सवनू समर्पत होनगे। बहुत प्रसंता होई, फिर महापुरुखा ने खास करके दासनों हुकम कीता भी तुसे अजोद्या दे समागम देवेच जरूर समूलियत करनी है। वो महापुरुखा ने प्यार दा सदका, आप सारिया संगता ने प्यार दा सदका, दिसमेश पिता दिया पार बख्षिश दा सदका। आज पहली वार इस अस्थान ते इस महान गुर्मत समागम जोके दिसमेश पिता जी दे पो सुदी सत्मी तिन सो पजामे अवतार तार्ण प्रकास उसो गुरुपुरुपनू समर्पित है, उदे विच आपा हाज्रिया पा रहे हैं। सो महापुर्खा ने ओदों में एही विचार कही सी भी दिसमेश पिता जी दे प्रकास अस्थान दे बारे तकस्री हरमंदर जी पटना सहब दा इतिहास, प्रकास अवतार तारण दा इतिहास, ओ संखेब दे विच आप संगता दे सनमुख विचार करांगे। आओ पहला फते बलाईए वाहे गुरु जी का खालशा वाहे गुरु जी की फते दास्तो पहला संथ गेजा सिंग जी आप जी दे नाल दो खास विचारां दी साज एक मांदे बारे दूसरी नशेयां दे बारे विचार करहेशन के बहुत सोनी सब्दां दे विच ओस विचार दा सारांस। सो आप जी नू महापुर्खांदे बहुत ही प्यारे नाम जो स्टेडी सिवानवार है पोला जी छोटा नाम ता याद है पूरा नाम संत अमर जी सिंग जी पोला जी उन्ना तेवी कलगीतर पाश्यादी बक्षिश है महापुर्खांदी असीस है बहुत स्याने विद्वान हैं ते हर गालो बहुत तोलमी ते विचार वाली सर्वन करऊंदे हैं क्योंके महापुर्खांदी संगत दा एफ़ल है उन्ना ने वो व्याख्यादा सारांस आप जी नू दिस्या तो चंद कमेंट पहला ओवी विचार करके क्योंके महापुर्ख भी दास रहे सान भी पंजाब दे विच जड़े नशे हन ओ होर तरह दे हन जो जीवन बरबाद कर रहे हन जवानियां बरबाद कर रहे हन प्रिदर यूपी दे लाके दे जड़े नशे हन ओ उस्तों में जादा खतर ना कहन उन्न ओ दा प्रमान दस्में पाशाने ता दिता ही है सो सनातन तरम दे जो तरम गरंथ सिकंद पुराण जो है सिकंद पुराण दे विच शिवजी ते शाम कारकेत दा संबाद है उत्थे इस जिकरे आया वड़े पुत्तर शाम कारकेत ने पुछया के पिता जी इस दस्सों भी संसार अंदर कोई ऐसी भी बूटी है जिसनों प्रयोग करंदे नाल मुनुख दे सारे ही पुन कर्म नश्ट हो जान दे हो पिछले जन्मा दे वी पुन लोदे खतम हो जान ते ओदे हाथ दा पाणी वी जेडा है और श्राब दे तो लो हो जावे जे कर ओस बूटी नो कोई बहुत विद्वान पंड़त वर्तदा है ब्रह्मन वर्तदा है उस दावी जीवन वो ब्रबाद कर दे वे ओ की चीज है ओ ऐसी केड़ी वस्तू है तो थे जिकर आया है धूमर पानंग रतंग विपरंग दानंग दजन्ती जे नरहा दाता रोरवे जातियंग ब्रह्मन ग्राम सा सूक्र है अगर ब्रह्मन है और ब्रह्मन होके ओ तूमर पान करदा है ओ तमाकूदा सेवन करदा है तो उस ब्रह्मन दे हत्थों पानी पीना मी ओ पाप दस्या है तो उस ब्रह्मन दा की हाल होएगा ओ रोरो नामी नरक वे जाएगा रोरो नामी नरक पोगन तो बाद फिर उन्हों की सजा मिलेगी ब्रह्मन गराम सा सूकर है ओ फिर गराम पिंड़ा दे विच गाओं गाओं दे विच सुवर दी जून विच पहके ते गलियां दे विच गंदगी बिश्टा खांदा फिरेगा क्रोणा जन्मा तक उन्हों सजा मिलेगी जो ब्रह्मन होकर के धूमर पान तमाकूदा सेवन करेगा इसकंद पुराण विच जिकर आया है सकंद पुराण दिया दिया बवन्जा विच उथे काफी सलोक हन इस चीज दे खंडण दे ते फिर एवी जिकर है भी ऐसे ब्रह्मन नो जड़ा मनुख दान देवेगा उन्हों में सजा मिलेगी धूमर पानं रतंग बिपरंग दानंग देंती जे नरा भी उन्हों में सजा मिलेगी वो भी नरकांदे दुख पोगेगा, उन्हों पून नहीं मिलेगा, उन्हों सजा मिलेगी ते इदा उलथा कीता है, तनक तमाकू सेवी है, देव पितर तज जाए, पानी वाके हाथ का मदरा सम होए जाए तनक रंचक मातर भी अगर किसी ने तमाकू का सेवन कर लिया, तो उसके देवते, उसके पितर, सब उसको त्याग देते हैं कोई भी उसकी सहेता नहीं करता, कोई उसकी मदद नहीं करता, सब उसका त्याग कर जाते हैं और उसके हाथ का पिया हुआ पानी सरा पीने के तुल हो जाता है कितना बड़ा गुना है तमाकू के सेवन का पर इस दुख दी गाल है क्योंके माड़ी संगत दा प्रभाव पैण करके साड़े बचे जड़े हम गुर्षिखा दे कारजिना दा जनम होया ओ भी पैणी संगत करके खैनी ते तमाकू ते पुडिया आद इना चीजां दी वर्तों कर दे सानू दिखाई दे रहे हम ओदों होर दुख होंदा है जदों केस भी हों दाड़ा भी होवे ते फिर ओदे मूँ बच पुडिया होवे ज़ा तमाकू होवे ज़ा पांदा बीड़ा होवे ओ ता फिर बड़ी ही दुख दाई गाल है उस ते फिर दसमें पाशादी कितनी करोपी होएगी एदांदाजा नहीं लाया जा सकता भी उस सिखी सुरूप नो कलंकित कर रहा है उस संसार नो दस रहा है भी आज सिख भी ऐसे होंदे हम इस वास्ते कदी पुलके भी वैसे ता सब लोग का वास्ते मना ही है क्योंकि ए महादेव सिवजी कह रहे है सामकार केट से संबाद में पर सिखा वास्ते ता सकत मना ही है गुरू गुबन संग सहे महराज़ दा कोडावी तमाकूदे खेत विचोनी सी लंगया औरो गया सी इस वास्ते पुलके कदी इना चीजानों हाथ वे नहीं लोणा वर्तन दी गालता दूर है तो पूरा यतने रखना है भी तमाकूद खान पीन वाले हत्थों कोई चीज तुसी लेके वर्तनी नहीं क्योंकि उस पश्ट बचन आ चुकिया है भी पानी वाके हाथ का मदरासम होए जाए अगर तमाकूद पीने वाले के हाथ से तुमने पानी भी पी लिया तो पानी नहीं वो तुमने शराब पी लिया शराब के बराबर उसका गुना है इस वास्ते इना चीजान दा सानो पूरा परहेज रखना चाहिदा है खुशी है महापुर खानी संगर दा प्रभाव है क्योंकि जिड़े कमाई वाले महापुर खुंदे हन उनना दे बचना दा असर होंदा है उनना दे गाल गहराई चो निकल दी है किसे विदवान ने कहा जो बात गहराई से निकले वो असर रखती है उन दा प्रभाव प्रभाव पेंदा है क्योंकि उनना ने आप कमाई होंदे हन गुरू दे बचन कि कमाई होई बचन जिड़ो संगता दे नालो सांजे कर दे दा प्रभाव होंदा है उन्हें आपां सुनिया है महापुर्खांदी रसना तो ही के संगर दा कितना फल जेड़े नौजवान बच्चे कई बजुर्ग भी पाग बनन तों दस्तार सजाऊं तों प्रहेज का रहे सन वेमुख हो रहे सन जेड़ी दस्तार एक तरह दा ताज है इस सरदारी दा ताज दिता है कलकी तर पादशा ने सनू कि आपां सुन्दे हम महापुर्खांदी गुरू सहेब ने किया इन गरीब शिखन को दूँ पादशाही याद करें हमरी गुरियाई जिनकी जात बर्न कुल माही सिरदारी नए पही कदाही इनहीं को सरदार बनाओं तब आगोबिंद सिंग नाम कहाओं तो हुने गलत हाटे सामने स्पष्ट है केस दाड़ा होए सिरत पाग बनी होए पामे ओ अपनी मेंत मजदूरी करके ही आवदा गुजारा करदा होए पामे तान करके ओ कमजूर भी होए पर किसे पासे भी चला जाये तो उसनों सारे सरदार जी कहके बलूंदे हम सरदार जी कहके उनों राम राम कहेंगे नमस्ते कहेंगे सरदार जी कहेंगे बलूंदे इस सरदारियां कलगी तर पाशाने बख्षियां तो सरदारी दा ताज दस्तार है पाग है जिनना तो हड़े सेरते पाग नहीं होएगे तो हनो कोई सरदार नहीं कहेगा तो आड़े सरदारी खतम हो जाएगी तो सरदार दा मतलब की होंदा जिना सब तो मुखी होए जो सब दा हेड होए उनों सरदार किया जानदा है ये सारे यां दा जड़ा मुखी होवे उसनों सरदार किया जन्दा है हुन सद्गरू ने इस सरदारी दिती है सरदारी दा ताज है दस्तार जड़ी पाग है जितनी सोनी तुसी पाग बनोंगे दस्तार सजाओगे तो हड़ा चेरा भी उना खिड़ेगा पर फुलत होएगा ते दाड़ा ते केश इस सेरदा बना है सद्गरू जी ने दिता जसी जे विचार के विखिये हमारे जितनी भी अवतार हुए सभी केसादारी थे भगवार राम को देख लीजिये विशनु जी को देख लीजिये महादेव जी को देख लीजिये सब के केस थे सिर के उपर सो इसलिए हमें जो हमारा असली सुरूप है जो हमको परमात्मा ने दिया है जैसा हमको प्रमात्मा ने बनाया है अगर वैसा ही सुरूप हम कायम रखें तो प्रमात्मा की हमारे पर खुशी होगी प्रसंता होगी तो ये संकेप में आप के साथ विचारों की जो सांज है की है